Hi viewers, welcome to my channel T Maker videos. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मैं अपनी Lucky Bamboo Plant की रिपोर्टिंग कैसे करती हूँ। तो ये जो प्लांट आप लोग देख रहे हो ये दो साल की पुरानी है और इसकी लंबाई भी बहुत हो चुकी है और पत्ते की ग्रोथ भी बहुत अच्छी है, लेकिन इसकी जो पॉट है बहुत छोटी हो चुकी है। जब मैं लगाई थी तो ये प्लांट बहुत छोटा था, अभी इतने सालों से इसकी केयर भी नहीं की है। इसके रूट्स भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, मिट्टी दिख ही नहीं रहा है, सिर्फ रूट्स ही रूट्स है। बहुत दिनों से सोच रही थी इसका पॉट चेंज कर दूँ, तो आज मैं दिखा रही हूँ आप लोगों के साथ शेयर भी कर रही हूँ मैं कैसे इसके पॉट चेंजिंग कर रही हूँ। तो आप लोग देख सकते हो बहुत ज़्यादा रूट हो चुके हैं, मतलब मिट्टी है ही नहीं है। तो पहले हम इसको साफ़ कर लेंगे, इसके हर मिट्टी हटा देंगे और रूट्स जो है साफ़ कर देंगे। लकी बेम्बू आसानी से ग्रो कर जाते हैं, मतलब उसको ग्रो करना इतना भी मुश्किल नहीं है। तो हमने इसलिए इस नीचे वाला रूट जो है थोड़ा सा काट दिया और थोड़े से रूट्स रखेंगे। तो हमने इसके वॉश अच्छे से कर लिए है, इसके रूट्स भी वॉश कर लिए हैं। तो बाकी दो जो ब्रांच है वो इतनी लंबा नहीं है, लेकिन ये जो ब्रांच है बहुत लंबी हो चुकी है और यहाँ पे मिडल से एक रूट्स भी निकाला है। तो हमने इसको इधर से काट देंगे, नीचे वाला हिस्सा फेंक देंगे, जो, जो रूट्स है उतने ही लेंगे। लकी बेम्बू की प्रोपागेटिंग करना भी बहुत आसान है, पिछले में वीडियो में मैंने दिया है, आप लोग देख सकते हो लकी बेम्बू की प्रोपागेटिंग कैसे करते हैं। मैंने शॉर्ट्स भी डाली हुई थी और यहाँ पे हमने काट लिया है, इतना ही लेंगे हम। और यहाँ पे मैंने एक जो ओल्ड बकेट है इसको थोड़ा सा पेंट कर लेंगे। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि घर के जो Old Plastic Materials है उनको ना फेंके और उनको अच्छे से पेंट करके नया लुक देके उसमें ही प्लांट लगाने की कोशिश करती हूँ। अगर आप लोग भी gardening का शौक़ रखते हैं और प्लांट लगाना अच्छा लगता है तो आप लोग भी ऐसा हो करिए। घर में जो हमारे वेस्ट प्लास्टिक होते हैं उनको हम कभी-कभी फेंक देते हैं, उनको पेंट करके थोड़ा सा डिज़ाइन देके फ्लावर ड्रॉ करके आप लोग घर में ही प्लांटर बना सकते हैं। तो इसकी पेंटिंग मैंने एक दिन पहले ही करके रख दिया था, क्योंकि जब हम लोग कोई भी प्लांटर में पेंट करते हैं तो सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाते हैं। तो ये रही मेरी प्लांटर की फाइनल लुक। अब मैं नीचे वाला हिस्सा में होल कर लूँगी, क्योंकि अगर प्लांटर में अच्छे से होल ना हो तो पानी ड्रेन नहीं हो पाते अच्छे से, और पानी ड्रेन नहीं हो पाने की वजह से प्लांट ख़राब होने लगते हैं। तो इसलिए हमने पांच होल कर लिया है। हमने ले लिया है गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट, इन दोनों को मिक्स करके हम लगाएंगे। मेरे पिछले वीडियो में एल टिप्स ने कमेंट किया है, your voice is very nice, thank you for your beautiful comment. And Mithuna आपकी कमेंट थी कि आप बाथरूम में लकी बेम्बू रख रहे हैं वहाँ पे डार्कनेस ज़्यादा है और आपके प्लांट ग्रो करेगा या नहीं। यस, इन लकी बेम्बू जो है इंडोर वाला प्लांट है और इसे इनडायरेक्ट सनलाइट पसंद है, तो आप इसे वीक में एक बार वन आवर के लिए इनडायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। जैसे कि आप बाहर में रख सकते हैं वन आवर के लिए, तो आपके प्लांट ग्रो करेंगे। Thank you for your beautiful comment. और यहाँ पे मेरे प्लांट की रिपोर्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।